इस वीडियो में हम किन्हीं भी दो real numbers के बीच में real numbers find करने की कोशिश करेंगे। हम अभी तक दो rational numbers के बीच में rational numbers निकालना जानते हैं। अब हम इस वीडियो में किन्हीं भी दो rational numbers के बीच में इर्रैशनल नंबर्स निकालना सीखेंगे। हमें इसके लिए क्या करना पड़ेगा? इसके लिए हमें इनका डेसिमल एक्सपेंशन देखना पड़ेगा। हमें rational numbers के बारे में पता है कि rational numbers का डेसिमल एक्सपेंशन या तो टर्मिनेटिंग होता है या फिर नॉन टर्मिनेटिंग एंड रिपीटिंग होता है। उसी तरीके से हमें इर्रैशनल नंबर्स के बारे में भी पता है कि उनका डेसिमल एक्सपेंशन ना ही टर्मिनेटिंग होता है और ना ही रिपीटिंग होता है। तो इसकी हेल्प से हम किन्हीं भी दो rational numbers के बीच में इर्रैशनल नंबर्स फाइंड करते हैं। Let's say मेरे पास दो rational numbers हैं two by three and five by six, ये p by q form में है। तो इन्हें मैं पहले इनका डेसिमल एक्सपेंशन लिखूंगी। तो टू बाई थ्री का डेसिमल एक्सपेंशन होगा zero point six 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 और ज़ीरो पॉइंट सिक्स बार, और फाइव बाई सिक्स का डेसिमल एक्सपेंशन होगा zero point eight three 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 और I can simply write zero point eight three bar. अब इन दोनों में आप देख सकते हैं कि जो है ये नॉन टर्मिनेटिंग है, लेकिन इसमें एक स्पेसिफिक नंबर जो है बार बार रिपीट हो रहा है। अब अगर मुझे इन दोनों नंबर्स के बीच में एक इर्रैशनल नंबर फाइंड करना है तो वो कोई ऐसा नंबर होना चाहिए जो जिसका डेसिमल एक्सपेंशन ना ही टर्मिनेटिंग हो और ना ही रिपीटिंग। तो वो number point six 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 से बड़ा होना चाहिए और point eight three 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 से छोटा होना चाहिए और उसमें कोई भी specific block of numbers repeat नहीं होने चाहिए। तो इस तरीके का आप कौन सा नंबर लिख सकते हैं? इस तरीके का एक नंबर हो सकता है point seven one seven one one seven one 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 and so on. अगर आप इस नंबर को देखें तो ये number point six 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 से बड़ा है और point eight three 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 से छोटा है। और अगर इसमें देखें तो ये नॉन टर्मिनेटिंग है। ऑल्सो इसमें जो नंबर्स हैं इसमें कोई specific block of numbers repeat नहीं हो रहे हैं। इसका मतलब है ये एक इर्रैशनल नंबर है जो इन दो rational numbers के बीच में आता है। इसी तरीके से आप बहुत सारे इर्रैशनल नंबर्स इन दो rational numbers के बीच में निकाल सकते हैं।
अब हम किन्हीं भी दो इर्रेशनल नंबर्स के बीच में इर्रेशनल नंबर्स या फिर rational numbers निकालने की कोशिश करेंगे। Let's say मेरे पास दो इर्रेशनल नंबर्स हैं, that is two point three one five, three two five, three two six and so on, और दूसरा नंबर है मेरे पास two point five one five two five three five four and so on. अगर ये दोनों नंबर्स देखो तो इनके आप डेसिमल एक्सपेंशन में देख सकते हैं कि ना ही ये टर्मिनेटिंग है, ना ही इसमें कोई specific block of numbers repeat हो रहे हैं, तो ये दोनों ही इर्रेशनल नंबर है। अगर इन दो इर्रेशनल नंबर्स के बीच में मुझे कोई इर्रेशनल नंबर निकालना है तो मैं क्या करूँगी, मुझे पता है कि वो नंबर इससे बड़ा होना चाहिए और इस नंबर से छोटा होना चाहिए। तो इस तरीके का एक नंबर हो सकता है two point four one, four two, four three and so on. तो ये नंबर अगर हम देखें तो इसमें भी कोई स्पेसिफिक सेट ऑफ नंबर जो है रिपीट नहीं हो रहा और ये डेसिमल एक्सपेंशन भी जो है कभी टर्मिनेट नहीं होगा, हेंस ये एक इर्रेशनल नंबर है। इस तरह के और भी नंबर्स लिख सकते हैं, for example two point three two, three three, three four five, जिसमें नंबर्स जो है कोई भी एक स्पेसिफिक रिपीट नहीं हो रहे और ये नॉन टर्मिनेटिंग है। अब इसकी जगह अगर मुझे इन दो इर्रेशनल नंबर्स के बीच में rational numbers निकालना है तो हमें rational numbers की प्रॉपर्टी पता है कि वो हमेशा या तो टर्मिनेटिंग होती है या रिपीटिंग। तो मैं कोई भी अगर टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन लिखूं जो इससे बड़ा हो और इस नंबर से छोटा, तो वो इन दोनों के बीच में लाई करेगा। For example two point four एक रैशनल नंबर है, वो obviously two point three one five से बड़ा होगा and two point five one five two इस नंबर से छोटा होगा। उसी तरीके से two point four one four, two point four two, ये सारे नंबर्स भी जो हैं इससे बड़े और इस नंबर से छोटे होंगे। ये कुछ टर्मिनेटिंग डेसिमल्स हैं। अगर मैं टू पॉइंट फोर बार भी लिखूं तो इसमें एक स्पेसिफिक नंबर बार बार रिपीट हो रहा है, तो इस नंबर को भी हम रैशनल नंबर कह सकते हैं और ये नंबर भी इन दो इर्रेशनल नंबर्स के बीच में आएगा।